Now students देखिए ये डाउट इन्होंने बहुत अच्छा पूछा हुआ है, सीबीएसई 2015 में आया सवाल, 16 में। आसान सवाल है, करना कुछ नहीं है इसमें, परेशान ना हो। देखो कह रहा है कि द गिवन फिगर शोज, बच्चों एक फिगर है आपके पास, कह रहा है shows the sector OAP। Sector को बनाने के लिए कौन जिम्मेदार होता है? टू रेडियाई और वन आर्क। तो OAP को जाके देख लीजिए फटाक से, ये देखिए, ये देखिए, ये ओ ए और ये देखिए ये सेक्टर दिखाई पड़ा, ये दो रेडियस है, टू रेडियाई ओ पी और ओ ए, और ये एक आर्क है, ठीक। तो ये रहा आपका सेक्टर, और इस सेक्टर पे सेंटर में एंगल कितना बन रहा है? थीटा, ठीक। अब सुनिएगा ध्यान से, कह रहा है कि इस क्वेश्चन में कि this shows a sector OAP of a circle with centre O, centre O है सर्कल का, रेडियस भी आर दे रखा है बच्चों, ध्यान से चेक करें, रेडियस गिवन है आर, रेडियस आर गिवन है, तो भाई कोई नंबर नहीं दिया पर आर तो दिया है ना, तो ये गिवन क्वांटिटी है, आर क्या है? गिवन क्वांटिटी है। कह रहा है AB is the perpendicular to the radius OA and meets OP produce at B. मतलब समझो, देखो हो, चल क्या रहा है, समझो समझो बच्चों समझो, देखो चल क्या रहा है कि एक सर्कल था इस तरीके से, ठीक है, समझो एक आपके पास इस तरीके से एक सर्कल था, ठीक, और इस सर्कल में बच्चों एक सेक्टर था OAP, तो ये देखिए ओ ए और पी, ये एक सेक्टर था। अब सुनो, कह रहा है कि उसने क्या बोला आपसे, A B is the perpendicular the radius O A, तो ये जो रेडियस ओ ए है ना, इसके ऊपर एक perpendicular आ रहा है बाहर से, ये ऐसे, अरे समझ गए होगे वैसे तो आप, यहां से ये इस तरीके से ए बी के ऊपर perpendicular आ रहा है, ठीक, मतलब जो ए बी है ये या बी ए आप बोल दो, ये ओ ए पे क्या है perpendicular 90 डिग्री, मतलब समझो ये बी ए क्या है सर्कल की टेंजेंट है, टेंजेंट ही तो रेडियस में 90 डिग्री बनाती है, तो ये रेडियस है और ये 90 डिग्री बन रहा है। अब सुनो फिर क्या बोला उसने आपको, कह रहा है कि and OP produce at B, है ना, अगर हम ओपी को आगे बढ़ाएं ये इस तरीके से, तो ये इस बी ए को कहां मिलती, बी पे, यानी कि बी बाहर नहीं है, वो एक्स्ट्रा बन गया था, उसको आप छोड़ो, बी यहां कहीं है। अब आप समझ गए होंगे बी ए ओ ए के ऊपर perpendicular है और ओपी को अगर हम आगे बढ़ाएंगे, ठीक है ना, तो इस तरीके से अगर हम ओपी को आगे बढ़ाएंगे तो ये बी पे जाके क्या करता है, इंटरसेक्ट करता है। अब सुनो मेरी बात ध्यान से, एग्जाम में ना ये क्वेश्चन देखो आ चुका है, तो दोबारा अगर आएगा क्या पता फिगर ही ना दे आपको, लैंग्वेज पढ़ते जाओ फिगर बनाते जाओ, बना लोगे फिगर, तो इसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा फिगर की, नंबर वन। अब सुनो क्या कह रहा है, कह रहा है कि प्रूव that the, अच्छा हाँ ठीक है, तो फिगर तो देना पड़ेगा क्योंकि इसने बोला prove that the perimeter of the shaded region. बच्चों ध्यान से चेक करो, shaded रीजन आपको कौन सा दिख रहा है, ध्यान से चेक करना, ये आपको दिख रहा है पी से लेके बी तक, फिर बी से लेके ए तक, और उसके बाद बच्चों ये वाली आपको आर्क दिख रही है, पी से ए तक की आर्क दिख रही है, यही shaded रीजन है आपका, ठीक है ना, ये देखिए यही shaded रीजन है, ये वाला, सही है, इसका perimeter निकालना है। ये perimeter क्या होता है? तो जवाब है perimeter का मतलब होता है बाउंड्री की लेंथ, बाउंड्री की लेंथ। बच्चों कहने का ये मतलब है, थोड़ा ब्लू कलर से देखिएगा, अगर आपने उसने आपको बोला कि पी ए बी जो shaded region है इसका बाउंड्री का लेंथ निकालो perimeter, तो आप पहले निकालोगे पी से बी तक, फिर आप निकालोगे बी से ए तक, दोनों को ऐड करोगे, यानी कि पीबी का लेंथ प्लस बी ए का लेंथ। सुन लेना ध्यान से, जो जो कर रहा हूं करते यहां लिखता जा रहा हूं। मैं कह रहा हूं कि भाई पीबी का लेंथ निकाल लो, सुन लो ध्यान से, सुन लो। देखो मैं कह रहा हूं कि आप किसी तरीके से पीबी का लेंथ निकाल लो, पीबी का मतलब ये पी से लेके बी तक, ठीक, ये वाला अगर आपको दिख रहा हो, ये मैं डार्क कर दे रहा हूं, थोड़ा समझ जाना, ये वाला लेंथ निकाल लो पीबी, इसको यहां लिख लो, तो पीबी का लेंथ निकाल लो और प्लस किसी तरीके से आप किसका लेंथ निकाल लो, बीए का लेंथ निकाल लो, सही है, यानी कि प्लस में बीए। और सुनिए ध्यान से, अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी ये भी तो बाउंड्री है, ये वाली बाउंड्री है, यानी कि आर्क पीए का लेंथ निकाल लो। क्या निकाल लो? आर्क। आर्क नहीं समझते हो? सर्कल का कोई भी पार्ट क्या कहलाता है? आर्क। भाई ये सर्कल है आपका, तो ये यहां से लेके यहां तक अगर ये पीए और ए, तो ये क्या कहलाएगा? आर्क। तो आर्क पीए का लेंथ भी आपको यहां पर प्लस आर्क पीए, ये लीजिए लेंथ ऑफ आर्क पीए, ऐसे करके लगा दो तो पीए का आर्क, ये आर्क का सिंबल होता है, ठीक। अब कैसे निकालोगे, मेरी बात ध्यान सुनो। देखो सबकी वैल्यू किसके टर्म्स में निकालनी है, रेडियस आर के टर्म में और थीटा के टर्म में निकालनी। क्या मैंने बोला? रेडियस आर और थीटा। क्यों सर? क्योंकि सर रेडियस भी गिवन है क्वेश्चन में और थीटा भी गिवन है। तो कह रहा है जब perimeter आएगा ना तो वो इतना आ जाएगा, ये हमको प्रूफ करना है। कितना आ जाएगा? आर और ब्रैकेट में tan theta plus sec theta plus pi theta by 180 minus one आ जाएगा। आ जाएगा ना, क्या टेंशन है, आ जाएगा। आप इतना ये एक्सप्रेशन देख के आप क्यों टेंशन ले रहे हो, आप चुपचाप निकालना शुरू करो। देखो मैं आपको बताता हूं कैसे निकलेगा, बात समझो बच्चों। सबसे पहले मैं क्या करने जा रहा हूं, ध्यान से चेक करना। सबसे पहले जो सबसे खतरनाक आपको लग रहा होगा उसको मैं निकाल लेता हूं यहाँ पे। क्या ये आर्क, आर्क पीए का लेंथ मैं निकाल के दे देता हूं आपको। चलो बच्चों, आर्क के लेंथ का फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा है क्या? क्या पढ़ा है? Theta by 360 into two pi R. क्या मैंने सही बोला? हाँ, आर्क का, आर्क का, आर्क का लेंथ का फॉर्मूला जिसने नहीं पढ़ा है भाई आपको पता होना चाहिए। लेंथ ऑफ आर्क का फॉर्मूला क्या होता है, एग्जाम आने वाले हैं, आपको पता होना चाहिए। लेंथ ऑफ एन आर्क का जो फॉर्मूला होता है वो कितना होता है? Theta by 360 into two pi R. सही है, अब चेक कर लेना जरा। देखो एक बात बताओ, थीटा मतलब ये जो आर्क है ये सेंटर पे कितना एंगल बना रही है, तो ये जो आर्क है सेंटर पे कितना एंगल बना रही है, थीटा, तो थीटा की जगह थीटा ही रखोगे, अपॉन में 360 इंटू टू, टू कॉन्स्टेंट होता है, पाई कांस्टेंट होता है, आर, आर क्या होता है, रेडियस, तो भाई रेडियस तो रेडियस ही दे रखा है ना, यानी कि आर की जगह भी आर रहेगा, कहने का मतलब इतना ही रहेगा। और इतना अगर रहेगा किसका, आर का लेंथ है ना, आर का, आर का नाम क्या बच्चों, पी ए आर्क है। कौन सी आर्क है ये, हम किसका लेंथ निकाल रहे हैं, आर्क पी ए का लेंथ निकाल रहे हैं, ठीक, इस बात का ध्यान रखेंगे। अब कुछ नहीं है, बहुत आसान है, सॉल्व कर लो, कितना आ जाएगा, theta by 360 सिक्सटी इंटू टू पाई are. अब ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, ध्यान से, टू वन ज़ा टू होता है और ये जाएगा 180 टाइम। क्या मैंने सही बोला? चेक कर लो। अब कितना आ रहा है बताओ, आ रहा है यहाँ से, ध्यान से चेक करना बच्चों, थीटा बाय 180, सही है, थीटा बाय 180 और इंटू में क्या बच रहा है, इंटू में बच रहा है पाई आर, ठीक। अब सुनो अपना आंसर देखो क्या लेके आना, थीटा के साथ कौन मल्टीप्लाई कर रहा है, पाई, पाई इंटू थीटा आ रहा है। तो आप एक काम कर लो, इसको आप ऐसा भी तो लिख सकते हो, मेरी बात ध्यान सुनो भाई, सब कुछ ही तो मल्टीप्लाई में है। अगर आप आर को उठा के आगे ले आओगे तो आपका कुछ चला जाएगा, कुछ नहीं जाएगा, यानी कि आर इंटू और थीटा और पाई को एक साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो R into theta pi, theta pi को आप पाई थीटा भी लिख सकते हो, लो, ठीक। तो आर को हम आगे ले आए और थीटा इंटू पाई को हमने क्या लिखा, पाई थीटा और बाय 180 डिग्री। बताओ आपका कुछ चला जाएगा अगर ऐसे लिख लोगे तो। हाँ बात तो वही पड़ रही है ना, चेक कर लो ना, ऊपर कौन कौन मल्टीप्लाई कर रहा था, थीटा पाई और आर, अभी भी थीटा पाई और आर, आर बस लिख लिया स्टाइल से, आर को बाहर कर लिया ब्रैकेट के और दिखा दिया आर मल्टीप्लाई कर रहा है किसमें, pi into theta by 180 में। अब आर को बाहर क्यों किया अभी आपको पता चल जाएगा, रुक जाओ, ठीक। तो बहरहाल ये आपकी लेंथ आ गई किसकी, पी ए की, ठीक है। तो इसको हम कहीं पर कॉपी कर लें, चलो यहीं पे रहने दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। तो ये आपका पहला काम तो हो गया। अब सुनो, तो इसका काम तो हो गया आर का। अब पीबी की लेंथ कैसे निकालोगे, ये पी से बी तक। अब ये परेशानी का विषय, ध्यान से चेक करो, ये जो है आपकी, ये पी से बी तक की हमको लेंथ निकालनी, ठीक। तो हम एक चालाकी इसमें करते हैं, ध्यान से समझो, देखो क्या चालाकी करते हैं मैं आपको बता रहा हूं। देखो आप एक चालाकी करो, क्या, सबसे पहले ये राइट एंगल ट्राइंगल है, कौन सा, बी ए ओ, सो आप इसमें लगाओ टेन थीटा, क्यों लगाओ अभी पता चल रहा है। So in triangle B A O, ठीक, बी ए ओ, इसमें लगा दो टेन थीटा, क्यों अभी पता चल जाएगा। टेन ही क्यों लगा रहे हो सर, आपको कैसे पता चला, अभी आपको पता चल जाएगा, रुक जाओ। जब आप टेन थीटा लगाओगे बी ए ओ में, पूरे ट्रायंगल में, ये टेन थीटा, टेन थीटा क्या होता है बताओ, perpendicular अपॉन बेस, सही है। तो ये perpendicular बी ए आ जाएगा, भाई चेक करो ना, perpendicular कौन है, बी ए, बेस कौन है, ओ ए, तो ये हो जाएगा आपका B A by O A, ठीक। अब सुनो यहां से क्या हो जाएगा, tan theta is equals to बच्चों perpendicular कितना है, B A, base O A, O A तो रेडियस है, ओ ए तो रेडियस है, ठीक, तो रेडियस आर है। अब सुनो, इसीलिए हम इतनी देर से परेशान थे ताकि मुझे ना ये बी ए की वैल्यू मिल जाए, किसके टर्म्स में, थीटा और आर के टर्म्स में। क्यों, मैंने स्टार्टिंग में बोला क्वेश्चन में थीटा गिवन है, आर गिवन है, तो जो कुछ भी निकालोगे किसके टर्म्स में निकालोगे, थीटा और आर के टर्म्स में। भाई थीटा के लिए क्या आया, टेन थीटा, और रेडियस तो आर है। अब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करो, इतना तो मैथ्स आता होगा, बी ए निकालोगे तो बी ए कितना आ जाएगा बताओ, ये आर आके इसमें मल्टीप्लाई कर देगा किसमें, टेन थीटा में, यानी कि बी ए का लेंथ आएगा आर इंटू टेन थीटा, यस और नो, घबराना नहीं है बिल्कुल भी। तो बी ए का लेंथ आ गया कितना, आर इंटू टेन थीटा। तो बी ए का जो वैल्यू है, ये जो बी ए का वैल्यू है ये आपका आ चुका किसके टर्म्स में, आर और थीटा के टर्म्स में आ चुका। अब सर आपने बी ए क्यों निकाला सर, अभी पता चल जाएगा सर, रुक जाओ। मैंने बी ए इसलिए निकाला भाई क्योंकि ध्यान से जरा चेक करना, ध्यान से चेक करना, ओ से ए तक रेडियस है, यस सर, तो ओ से पी तक भी तो रेडियस है, ठीक। बी ए वैसे भी आपको बी ए निकालना था तो बी ए मैंने निकाल लिया, ठीक। अब सुनो, ओ से पी तक रेडियस है, यस सर है तो सर। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि बी से पी तक कितना होगा, कहां से कहां तक, बी से पी तक कितना होगा, बीपी का लेंथ निकालो अगर मैं आपसे पूछूं, ठीक, तो आप मेरे से क्या बोलोगे, ध्यान से चेक करना, ध्यान से, ध्यान से, ध्यान से चेक करो। बीपी का लेंथ निकालने के लिए सर, बीपी का, क्योंकि बीपी का मतलब पीबी, ये तो आपको निकालना है ना, पीबी बोलो बीपी बोलो, बात क्या है सेम है। तो पीबी का लेंथ निकालने के लिए या बी, बी से पी तक ये लेंथ निकालने के लिए क्या करोगे, पूरे ओबी में से किसको माइनस करोगे, आर को। ओबी, भाई ओबी में से आप ओपी को माइनस कर दो, लो चेक कर लो ना, बीपी कैसे निकलेगा, पूरे ओबी में से किसको माइनस करोगे, ओपी को, ठीक। तो यही चीज मैंने करी है, बीपी बराबर कितना आ जाएगा, चेक कर लो, ओबी, ओबी कितना है बच्चों, ओ से बी तक आपको नहीं पता तो इसको ऐसे ही चिपका दो ओबी, और माइनस ओपी, ओपी कितना है आपका, स्मॉल are है। अब हम ओबी निकाल लेंगे, ओबी कैसे निकाल लोगे, आर और थीटा के टर्म्स में कॉस थीटा लगा दो, ठीक, ठीक है, कॉस थीटा लगा दो, साफ साफ दिख रहा है, ठीक है। साइन से भी ट्राई कर सकते हो, कॉस से भी ट्राई कर सकते हो, तो मैं कॉस से एक बार ट्राई कर लेता हूँ। तो ध्यान से करो बच्चों, अगर मैं इसमें लगा दूं कॉस थीटा, कौन से ट्राइंगल में, बड़े वाले बी ए ओ में, तो लगा दो, कलर यहाँ चेंज कर देते हैं, ठीक है, कॉस थीटा बच्चों क्या होता है cos theta, cos is equals to base upon hypo, ठीक। तो ये देखिए थीटा के लिए बेस कौन, ओ ए, और हाइपो कौन, ओ बी। कौन से ट्रायंगल में देख रहे हैं, ट्रायंगल बी ए ओ में थीटा के लिए बेस कौन, ओ ए, और हाइपो कौन, ओ बी, ठीक। तो बेस अपॉन बेस में ओ ए और हाइपो में कौन आ जाएगा बताइए, ओ बी, ठीक है। अब सुनो, अब यहां से आएगा cos theta is equals to O A कितना हो जाएगा, ओ ए तो रेडियस आर के इक्वल है, और अपॉन में कितना हो जाएगा बताओ, ओ बी, सही है। अब मेरी बात ध्यान सुनो, आपको आंसर में क्या लेके आना है, सेक लेके आना है, ठीक। वैसे तो आपको सेक लगाना चाहिए था, बट हमने कॉस लगा दिया, चलो कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं। अब मेरी बात ध्यान सुनो, कुछ नहीं करना भाई, कुछ नहीं करना है। कॉस थीटा के नीचे वन मान सकते हो, यस सर। इधर रेसिप्रोकल कर दो, इधर भी कर दो, yes sir. One upon cos कर दो इधर, यस सर। तो one upon cos theta is equals to इधर क्या हो जाएगा, ओ बी अपॉन आर हो जाएगा। भाई लेफ्ट में रेसिप्रोकल किया तो राइट में भी रेसिप्रोकल। अब बताओ वन अपॉन कॉस थीटा कितना होता है, सेक थीटा, ठीक। तो यानी कि कहने का मतलब है कि सेक थीटा का वैल्यू कितना आ गया, ओ बी अपॉन आर, ठीक। तो ये चीज मैं कहां कर दूं, क्या मैं यहां कर दूं, यहां स्टार लगा दे रहा हूं, अब आप समझ जाना। इसके बाद, इसके बाद मैंने कहां किया हुआ है, यहां पे ध्यान से चेक करना कितना है, वन अपॉन कॉस क्या होता है, सेक। और एक बात बताऊं भाई, ज्यादा झंझट मत करो, सीधे सेक थीटा लगा दो तो आपका ओ बी अपॉन आर आ जाएगा, ठीक। बहरहाल वन अपॉन कॉस की जगह आपने क्या लिखा, सेक थीटा।
Is equals to क्या आ गया बताओ? ओ बी अपॉन आर आ गया, ठीक, ओ बी अपॉन आर आ गया। अब इतना मैथ्स तो आपको आता है कि आपको अगर ओ बी निकालना है तो आर आके सेक थीटा में क्या करेगा, मल्टीप्लाई, तो आर इंटू सेक थीटा, यानी कि ओ बी का जो लेंथ है वो कितना आ जाएगा, आर इंटू सेक थीटा। लो भाई ओ बी भी आ गया, ठीक। अब जैसे ही ओ बी आ गया, यहां पर वापस लौट के आ जाओ तो आपका बी पी आ जाएगा। कैसे? ओ बी की लेंथ कितनी रखोगे, R into sec theta, so R into sec theta और माइनस आर, सही है। तो ये आ गया। अब आप एक काम कर सकते हो, कुछ मत करो अभी, इसको ऐसे ही रहने दो, ठीक। कितना आ रहा है आपके पास, O B R into sec theta minus R, इतना आ रहा है, ठीक है। तो ये बीपी, बीपी को आप पीबी भी लिख सकते हो, ये लीजिए। अब ध्यान से बच्चे चेक करेंगे, ये रही आपकी पीबी की लेंथ, यस सर। आ जाओ यहां से, आ जाओ यहां पे वापस, ध्यान से चेक करो। पीबी की जगह आप क्या लिखोगे, ये पीबी की जगह आप क्या लिखोगे, पीबी की जगह आप क्या लिखोगे, R into sec theta minus R, ठीक। तो पीबी की जगह लिखा आपने R into sec theta minus R, और ये वाला प्लस कॉपी करोगे। अब बीए की जगह आप क्या लिखोगे, चेक कर लो, बीए कहाँ है, बीए निकाला है हमने कहीं, yes, R into tan theta, ठीक। तो बीए की लेंथ है आर इंटू टेन थीटा और प्लस आर्क पीए, ठीक है, आर्क पीए बच्चों अभी अभी आपके सामने निकाला था, आर्क पीए की लेंथ कितनी थी, ये देखिए निकाल के बैठे हुए, यही तो आर्क पीए था भाई, स्टार्टिंग में जो निकाला था व्हाइट कलर से, पीए का आर्क कितना था, आर इंटू आर इंटू क्या था, ब्रैकेट में पाई थीटा बाय 180, यही था, ठीक। अब सुनो, यहां एक ब्रैकेट लगाओ और इसको ऐसे क्लोज कर दो। क्यों सर, अभी पता चलेगा सर। अब एक बात बताइएगा सर, ध्यान से चेक करिएगा, एक बात बताओ, ये आपका फर्स्ट टर्म है आर इंटू सेक थीटा, फिर माइनस में आर, ये सेकंड टर्म है, फिर ये थर्ड टर्म है आर इंटू टेन थीटा, फिर ये फोर्थ टर्म है R into pi theta by one eighty. सब में से क्या कॉमन आ रहा है, आर, तो आर कॉमन निकाल लो, ठीक। तो हम क्या करेंगे, यहां से आर कॉमन निकाल लिया। बच्चों ध्यान से चेक करोगे, जैसे ही इसमें से आर चला गया तो बचेगा सेक थीटा, ठीक। फिर ये वाला माइनस यहां कॉपी किया, ध्यान सुनो, ये वाला आर चला गया। बच्चों अगर अकेला आर लिखा था और आर कॉमन ही ले लिया तो वन नहीं बचेगा, बताओ, सही है ना। तो ये वाला माइनस कॉमन और आर चला गया बाहर तो वन बचा। अब ये वाला प्लस यहां कॉपी, आर टेन थीटा से आर बाहर चला गया तो क्या बचेगा, टेन थीटा और प्लस ये जो पूरा लिखा था R into pi theta by one eighty, इसमें से आर बाहर चला गया तो क्या बचेगा, pi into theta by one eighty. अब ये वाला, ये वाला ब्रैकेट अब मैं नहीं लगा रहा हूं, उसको लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक।
ये लो, सही है। अब बच्चों कुछ नहीं करना है, आर लिखा और ये जो करली ब्रेसेस है इसको अब हम लगा दे रहे हैं, स्क्वायर ब्रैकेट बना दे रहे हैं। क्यों सर? क्योंकि क्वेश्चन में हमें स्क्वायर ब्रैकेट लगा के दिया है भाई, आप भी लगा लो, थोड़ा सुंदर लगेगा, ठीक। तो आर, अब यहाँ स्क्वायर ब्रैकेट। अब बच्चों सुनो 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 सुनो, अब चीजों को रीअरेंज करो। कैसे? पहले लिखा उसने टेन थीटा, टेन थीटा क्या है? पॉजिटिव में है, यस सर, तो भाई मैंने भी लिख दिया पहले टेन थीटा, और टेन थीटा पॉजिटिव है तो उसके आगे आप प्लस लिखो ना लिखो उससे कोई फर्क पड़ता है नहीं, ठीक है। टेन थीटा को बस रीअरेंज करना और कुछ नहीं करना है, ठीक, टेन थीटा। फिर उसने लिखा क्या, प्लस में सेक थीटा, तो मेरा भी तो सेक थीटा पॉजिटिव है, सेक के आगे कोई साइन नहीं मतलब पॉजिटिव है, तो मैं लिखूंगा प्लस का सेक थीटा। उसके बाद उसने लिखा बच्चों प्लस में पाई थीटा बाय 180, तो मैं भी क्या लिखूंगा, प्लस में पाई थीटा बाय 180, ठीक। और बच्चों उसने फिर लिखा माइनस वन, तो मेरे पास भी तो है माइनस वन, तो माइनस वन को मैंने लास्ट में चिपका दिया। ये लीजिए, ये perimeter of the shaded region आपका प्रूव हो गया, हेंस प्रूव्ड। और सुनो, अगर कभी-कभी वो एग्जाम में क्वेश्चन देगा, आपको ये नहीं देगा, आंसर नहीं देगा, या तो आंसर दिया तो, तो हेल्प हो गई हमारी, वो आपसे बोल देगा कि find the perimeter of the shaded region, तो आपको खुद से ही निकाल के दिखाना पड़ेगा इस तरीके से, ठीक है ना। तो आप इसकी प्रैक्टिस कर लो, अच्छा क्वेश्चन है, कर लीजिए।